हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे differentiation under integral sign. So basically इस वीडियो में मैं आपको इसका Concept बताऊंगा कि क्या Concept है, इससे रिलेटेड एक Leibniz रूल है वो मैं कराने वाला हूं। Then इस टॉपिक से रिलेटेड जो Numericals हैं उनको सॉल्व करने की अप्रोच मैं इस वीडियो में बताऊंगा। अप्रोच आप अच्छे से समझ लेंगे तो जब मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको Numericals कराऊंगा तो आपके लिए बहुत ईजी होगा समझना कि कैसे कर रहे हैं। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूँ लेट्स से कि मेरे पास एक फंक्शन है which is having two variables x and alpha. तो मेरा let's say if I have a function f x alpha of two variables x and alpha, दो वेरिएबल हैं इसमें, ठीक है। अब इसको मैं इंटीग्रेट करना चाहता हूँ with respect to x between the limits a and b. तो मैं क्या करना चाहता हूँ कि इसको मैं इंटीग्रेट करना चाहता हूँ ए बी लिमिट में। नाउ अब अगर आप देखोगे तो लेट्स से मेरे पास दो वेरिएबल्स हैं एक्स और अल्फ़ा, और मैं इंटीग्रेट कर रहा हूँ डी एक्स के रेस्पेक्ट, मतलब एक्स को इंटीग्रेट कर रहा हूँ। अगर मैं एक्स को इंटीग्रेट कर दूंगा तो एक्स वेरिएबल इंटीग्रेशन के बाद ख़त्म हो जाएगा, कुछ बचेगा थोड़ी, तो सिर्फ एक वेरिएबल रह जाएगा और ये फंक्शन मेरा बन जाएगा ऑफ अल्फ़ा। I hope आपको समझ में आया होगा। दो वेरिएबल थे, अगर मैंने इंटीग्रेट कर दिया तो रह तो बाकी इक्वेशन में सिर्फ एक वेरिएबल ही जाएगा मेरा। तो ये चीज़ है जो सबसे बेसिक आपको समझने की थी। मैं इसको एक एग्जांपल के ज़रिए आपको हल्का सा समझाता हूँ कि लेट से मैं ज़ीरो और पाई बाय टू लिमिट्स रख के sine alpha x d x को इंटीग्रेट करता हूँ। तो अभी मेरे पास अगेन एक फंक्शन है जिसमें x भी है अल्फ़ा भी है, दो अलग अलग वेरिएबल हैं। अब इसका इंटीग्रेशन हम करेंगे तो that will be minus cos alpha x by alpha, ठीक है। एंड लिमिट्स अब देख लेते हैं पुट करके पाई बाय टू तक। इसका जो रिजल्ट आ जाएगा that will be one minus cos pi by two alpha. अब आप मेरे को ये बताओ कि ये जो था इंटीग्रल ये रिड्यूस हो गया है, सिर्फ जो फंक्शन फाइनल आया है that is a function of alpha only, इसमें कहीं कोई एक्स नहीं दिख रहा है आपको। तो ये आपका लॉजिक था जो सबसे पहला समझने का था, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं Leibniz rule. Now let's start with the theorem जो कि Leibniz रूल कहलाता है हमारा। ये पीछे हम अभी समझ के आए हैं कि अगर मेरे पास x और अल्फ़ा का कोई इंटीग्रल है उसमें जो फाइनल जो फंक्शन बनेगा वो अल्फ़ा का ही बनेगा, ठीक है, ये सीख के आए हैं।
अब नेक्स्ट जो लेबनीज रूल है ये बोलता है कि अगर मेरे पास एक फंक्शन है एक्स और अल्फ़ा का और मैं उसे with respect to x derivate भी कर देता हूँ लेट से, और वो सब एक कंटिन्यूस फंक्शन है, तो मैं एक आइडेंटिटी है जिसका प्रूफ आपको मैटर नहीं करता, सिर्फ आपको ये याद रखना है कि अगर मुझे लेट से इंटीग्रल में वो फंक्शन, ये फंक्शन को लेट से इंटीग्रल में दिया जाए जो यही था यहाँ पर आपको ऊपर बताया था, इसको अगर मुझे विद रेस्पेक्ट टू अल्फा अगर कभी डिफ्रेंशिएट करने के लिए बोला जाए, क्योंकि आप देखिए आपके टॉपिक का नाम है डिफरेंशिएशन अंडर इंटीग्रल साइन, तो इंटीग्रल साइन है मेरे पास, पर मुझे एक डिफ्रेंशिएट अगर अगर करने को कहा जाए with respect to alpha, so that will be equivalent to कि मैं क्या कर सकता हूँ, ये डिफ्रेंशिएशन का साइन है, डिफ्रेंशिएशन की जगह क्योंकि विद रेस्पेक्ट टू अल्फा है और दो वेरिएबल्स हैं, तो मैं क्या कर सकता हूँ, पार्शियल डिफ्रेंशिएट कर सकता हूँ पहले, मतलब इंटीग्रेशन से पहले ये जो फंक्शन मेरे पास था इसको मैं पार्शियली ही डिफ्रेंशिएट एक बार कर दूंगा विद रेस्पेक्ट टू अल्फा, और बाद में हम लोग उसको इंटीग्रेट कर लेंगे अपना, और वो जो रिजल्ट आएगा that will be equivalent to अगर मुझे डिफ्रेंशिएशन कहीं करना था तो। तो यही Concept है। आई होप आपको समझ आ गया होगा। आपको बस ये अभी मैं अप्रोच में बताता हूँ, बट आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि अगर लेट से मेरे को इंटीग्रेट करना है एक चीज़ को, अगर मैं इंटीग्रेट करता हूँ तो जो रिजल्टेंट फंक्शन है वो सिर्फ अल्फ़ा का बच जाएगा। अब अगर उसी को मेरे को डिफ्रेंशिएट करना था तो मैं क्या कर सकता हूँ कि पहले उसको फंक्शन को जो इंटरनल पार्ट है, जो फंक्शन है, उसको एक बार partially differentiate with respect to alpha कर लेता हूँ, तो डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा एक तरह से मेरा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा Concept. अब Numericals कैसे आते हैं और उसकी अप्रोच क्या है ये एक बार मैं आपको डिस्कस करता हूँ। सो न्यूमेरिकल आपको रहेगा कि आपको एक फंक्शन दे देंगे, फंक्शन दे दिया, लेट से उसकी कोई लिमिट दे दी। मैं एक एग्जांपल आपको दे देता हूँ, ये न्यूमेरिकल आपको कराऊंगा, ज़ीरो से one x to the power a minus one log x, x to the power alpha कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। अब ये भी एक ये फंक्शन जो कि एक x और अल्फ़ा दो वेरिएबल हैं इसमें। अब इसको मुझे क्या करना है, ये बोलेगा कि इवेल्युएट द इंटीग्रल। अगर इतना बोलता तो आप इंटीग्रल करो नॉर्मल जो अपना करते आए हैं, लिमिट्स भी दे रखी हैं। बट होता क्या है, आगे वो क्वेश्चन में बोलता है कि by applying differentiation under the integral sign, और फिर वो ऐसा कुछ आपको दे देगा, ठीक है। अब अल्फ़ा या तो ज़ीरो है या बड़ा है, ठीक है। अब आपको सारे जो न्यूमेरिकल इस टाइप के रहेंगे उनमें एक ही अप्रोच चलेगा।
बहुत सिंपल अप्रोच है, बट ये है कि आपको जो आप इलेवेंथ या ट्वेल्थ में पढ़ के आए हैं इंटीग्रेशन, वो थोड़ी सॉलिड होनी चाहिए। वो अगर आपकी ठीक होगी तो आप कोई भी क्वेश्चन इस फॉर्म का कर पाओगे। सो अप्रोच क्या है मेरी, सबसे पहले मैं क्या करूँगा, अब मैं यहाँ पर सबसे ऊपर जो सीख कर आया हूँ, लेट से मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर सीख के आया हूँ कि इंटीग्रल अगर है तो उसको मैं एफ अल्फ़ा लिख सकता हूँ, ठीक है। तो अब same I will do with this, I will write this f alpha a से बी एक्स अल्फा डी एक्स, ठीक है। नेक्स्ट अब इसको लेट से मैं वन दे देता हूँ। अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले आपको याद रखना है बस कि डिफ्रेंशिएट कर दो एक बार विद रेस्पेक्ट टू अल्फा, ठीक है, क्योंकि आपको याद भी ये रखना है कि यहाँ पर डी एक्स है तो मैं विद रेस्पेक्ट टू जो करूँगा डिफ्रेंशिएशन इंटीग्रेशन, जो दूसरा other variable which is left आपको उसके रेस्पेक्ट में करना है, ठीक है। अब विद रेस्पेक्ट टू अल्फा करता हूँ तो this will be f alpha, और यहाँ पर मैं ये कहूँगा d by d x of this. Now this this is equivalent to जो हम लेबनीज रूल सीख के आए हैं। यहाँ आप देखिए, अगर मेरे को कुछ इस फॉर्म का है तो मैं उसको इस तरह से लिख सकता हूँ और देन मैं उसको सॉल्व करने में मेरे को ईजी रहेगा। सो, उस चीज़ को हम लोग देखते हैं। इसको मैं लिख सकता हूँ, इसका मतलब ये है कि ए से बी, ठीक है, डेल बाय डेल अल्फा, और उसके बाद आपका जो ये फंक्शन है एक्स अल्फा और उसके आगे डी एक्स, ठीक है। अब आप क्या करोगे, इसको डेरिवेट कर लोगे, इजीली पार्शियली डेरिवेट कर सकते हैं। लेट से ये वाला फंक्शन जो मैंने बताया था ये भी होता तो इसमें आप पार्शियली डेरिवेट करते डेरिवेट करते और आपका आता एक रिजल्ट यहाँ पर आ जाता। अब आपको क्या करना है, पहले मैंने स्टेप में डिफ्रेंशिएट किया, सेकंड स्टेप में मैं अगेन इंटीग्रेट करूंगा। आप बोलोगे सर ये सब इतना क्यों कर रहे हैं हम लोग, ऐसे नॉर्मली भी तो कर सकते हैं, बट क्योंकि Concept है, आपको सिखाना है तो इसलिए ये टॉपिक है।
Integrate with respect to alpha. अब आप इसको इंटीग्रेट करोगे, यहाँ पर जो आपका रिजल्ट आया तो ये अगेन आपका एफ अल्फ़ा आ जाएगा और यहाँ भी आपका कुछ रिजल्ट आएगा, बट रिजल्ट में एक कैच ये रहेगा कि अब एक कांस्टेंट भी आएगा आपका, ठीक है। सो ये कांस्टेंट की वैल्यू भी हमें निकालनी पड़ेगी। तो अब इस वैल्यू को कैसे निकालेंगे? बेसिकली हम लोग क्या करेंगे कि अल्फ़ा की वैल्यू जो है ना वो ज़ीरो हम पुट करेंगे। कहाँ कहाँ पुट करेंगे हम लोग? हमारी इक्वेशन नंबर वन में अल्फ़ा की वैल्यू ज़ीरो पुट करेंगे, ठीक है, इन वन। एंड यहाँ पर जो सेकंड इक्वेशन आई है इसमें भी अल्फ़ा की वैल्यू ज़ीरो पुट करके हम लोग सी की वैल्यू निकाल लेंगे। सी की वैल्यू जो भी आई आपकी, आप अगेन सेकंड इक्वेशन में जब पुट कर दोगे, ठीक है, पुट सी इन सेकंड, आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। वैसे यही आपका फाइनल आंसर था, बट इसमें सी था जो कि हमें निकालना है, तो उसके लिए ये एक एडिशनल थर्ड स्टेप हमें करना पड़ा। तो यही कॉन्सेप्ट है जो आपको समझना है, जो आपको Numericals में प्रैक्टिस करना है। आपकी इंटीग्रेशन अगर ठीक ठाक होगी तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। कोई डाउट है तो आप पूछिए, मुझे कमेंट में ये बताइए कि मैं कितने Numericals कराऊं, कुछ आपके डाउट हैं। एंड गिव अवे हमारा चालू है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट करिए ताकि आप गिव अवे के पार्ट बन सकें। Thanks for watching.